रचना का शीर्षक है, Sanshay Ki Ek Raat. आधी रात का वक्त, राष्ट्रपति संजीवा रेड्डी को नींद नहीं आ रही है। विशाल राष्ट्रपति भवन में वो घूमते हुए अपने आप से एक प्रश्न कर रहे हैं, किसे प्रधानमंत्री बनाऊं? कोई बताए मुझे किसे प्रधानमंत्री बनाऊं? उन्हें एक अदद लल्लू जगधर की तलाश है और वो उन्हें मिल नहीं रहा। वे मेरी तरफ घूम कर बोलते हैं, बोलो Sharad, मैं क्या करूं? आप सो जाइए, सारा राष्ट्र सो रहा है, आप भी सो जाइए, मैं कहता हूं। वे मेरी नहीं सुनते। मैं कोई चालू कैबिनेट तो हूं नहीं जिसकी बात मानना उनके लिए बंदिश हो। वे सोचते रहते हैं, घूमते रहते हैं। ये चरण सिंह भी कमाल आदमी है, पहले जनता पार्टी से निकले और अब पूरी लोकसभा से भाग आए। चरण का यही अर्थ होता है राष्ट्रपति महोदय, वो चलते रहते हैं, कभी इधर से उधर, कभी उधर से इधर। मगर इस देश को प्रधानमंत्री चाहिए, अर्जेंट, राष्ट्रपति ने कहा। छोटे पदों के लिए तो अच्छे आदमी मिल नहीं रहे, आप बड़े पद की बात कर रहे हैं। अच्छे मोटर ड्राइवर मिल जाएं तो आधे एक्सीडेंट रुक जाएं इस देश के। ईमानदार बाबू मिल जाएं तो कितनी फाइलें निपट जाएं, वो तो है नहीं, और आप प्रधानमंत्री तलाश कर रहे हैं। मैंने कहा वो सब तो ठीक है, मगर प्रधानमंत्री होना इस देश को, होना कि नहीं होना? क्यों नहीं होना, जरूर होना। दुर्घटनाएं होंगी तो कोई अफसोस करने वाला भी तो चाहिए कुर्सी पर। हाँ, प्रधानमंत्री नहीं होगा तो झंडा कौन फहराएगा लाल किले पर? अविश्वास का प्रस्ताव किस पर लाएंगे लाने वाले? ठीक कह रहे हैं राष्ट्रपति महोदय, एक प्रधानमंत्री जरूर चाहिए इस देश को। चरण सिंह 24 दिन प्रधानमंत्री रहे, एटम बम बनवा के चले गए, किसानों के शुभ दिन आ गए, आरएसएस का नाश हुआ। प्रधानमंत्री बहुत जरूरी है भैया। विदेश से मेहमान आएंगे तो क्या तुम जाओगे अपना कामकाज छोड़ के? प्रधानमंत्री जाएगा। बाढ़ आती है हर साल देश में, मजबूत सीना कर हेलीकॉप्टर पे नजारा देखना पड़ता है बाढ़ का। है हिम्मत किसी की प्रधानमंत्री के अलावा? अपीलें करनी पड़ती है, विदेश जाना होता है, मामले विचाराधीन रखने पड़ते हैं। प्रधानमंत्री नहीं होगा तो कौन करेगा ये सब काम? बोलो। मैं मानता हूं आपकी बात, सारे पद खाली हों मगर प्रधानमंत्री की योग्यता का आदमी खाली नहीं रहना चाहिए। भरिए कुर्सी, बिठाइए किसी को। तुम कैसे रहोगे, तुम कैसे रहोगे? राष्ट्रपति ने कहा।
राष्ट्रपति भवन के बरामदे में एक आईना लगा था। मैंने उसमें अपनी शक्ल देखी। मैंने चरण सिंह की तरह मुँह पर उंगलियाँ रख के देखी। मैंने जगजीवन राम की तरह दांत निपोर के देखा। मैंने सोशलिस्टों की तरह चेहरा आगे बढ़ाकर देखा। जनसंघियों की तरह रीढ़ सीधी की और सीना फुला के देखा और अंत में मोरारजी की तरह गर्दन झुका के देखा। मैं किसी भी कोण से प्रधानमंत्री बनने लायक नहीं था। नहीं, मैं प्रधानमंत्री नहीं बनूँगा, मैंने राष्ट्रपति महोदय से कहा। शपथ ग्रहण के पूर्व ही त्यागपत्र? शपथ ग्रहण के पूर्व ही त्यागपत्र? अरे पहले बैठो कुर्सी पर, फिर भागो छोड़ के। अभी से कैसे कह रहे हो? नाकाबिल तो तुम्हें ये देश साबित करेगा। तुम कैसे कह रहे हो कि मैं काबिल नहीं हूँ? चलो मेरे साथ, मैं अभी शपथ दिलाता हूँ। संविधान ने मुझे शक्ति दी है कि मैं जिस गधे को चिट्ठी लिख दूँ, वही आकर शपथ ले सकता है। नहीं नहीं, मैं नहीं बनूँगा प्रधानमंत्री, मैंने कहा। लेकिन क्यों? क्या बात है? नहीं नहीं, मैं नहीं बनूँगा। अरे, मगर जरा सोचो। नहीं नहीं, मुझे नहीं बनना है। अरे, कमाल है। नहीं, मैंने कह दिया ना मुझे नहीं बनना तो फिर आप बार बार सोचो Sharad. नहीं, सोच लिया। क्या सोचा? नहीं, मुझे नहीं बनना। मगर मुझे अपनी बेइज्जती नहीं करानी है। अरे, ऐसा नहीं कहते। प्रधानमंत्री बनना तो सम्मान की बात है। जूते पड़ते हैं बाद में। कैसे बोलते हो इतने बड़े पद के लिए? चलो हमारे साथ चलो, शपथ दिला लाते हैं। आप किसी बुढ़े को बना दीजिए ना प्रधानमंत्री। मैं नहीं बनूँगा। तुम बुढ़े लगते हो भाई, तुम समझ नहीं रहे हो। लगता होऊँगा, लेकिन मेरी उम्र ऐसी नहीं है कि मैं मंजूर करूँ। मैं प्रधानमंत्री नहीं बनूँगा। अरे हम नौजवान आदमी को भी प्रधानमंत्री बना सकते हैं। चलो तुम, राष्ट्रपति ने कहा। संविधान का क्या होगा? क्या होगा? वो बोले, भारतीय संविधान में तो लिखा है कि बूढ़ा व्यक्ति ही प्रधानमंत्री बन सकता है। मैंने राष्ट्रपति महोदय को समझाया। वे मुझे देखकर हंसने लगे। वे बोले, तुम इतने नासमझ और भोले हो कि मुझे लगता है कि तुम भारत के अच्छे प्रधानमंत्री बन सकते हो। मैं उनका अर्थ समझ रहा था कि वो क्या कहना चाहते हैं। मैंने बड़ी गंभीरता से उत्तर दिया, राष्ट्रपति महोदय, इस देश में प्रधानमंत्री की कुर्सी तो बूढ़े की प्रेमिका होती है। सबकी तमन्ना होती है, हविस होती है कि मरने के पहले एक बार मिल जाए और मिल जाए तो आखिर तक साथ रहे। हाँ, इसीलिए तो 24 दिनों में विधवा हो जाती है और नया ढूंढना पड़ता है। वे बोले, मगर अब ऐसा नहीं होगा। इस बार मैं तुम्हें प्रधानमंत्री बनाऊँगा। क्यों मजाक करते हैं? कोई दूसरी नौकरी दिलवा दीजिए ना। मैंने कहा।
देखो Sharad, पछताओगे। ऐसा चांस ज़िंदगी में बार बार नहीं मिलता है। अरे साहित्य में ऐसा तुम क्या महत्वपूर्ण कर रहे हो जो प्रधानमंत्री नहीं बन सकते? मैंने कहा, साहित्य में दिल पर चोट पड़ती है और राजनीति में खोपड़ी टूटती है। अब वक्त आ रहा है जब लोग कुर्सी पर बैठे राजनीतिज्ञों के पीछे जूता लेकर दौड़ेंगे। आप मुझे क्षमा करें। तुम्हें बनना पड़ेगा। ना, तुम्हें बनना पड़ेगा। ना, मैं नहीं बनूँगा। नहीं, तुम्हें बनना पड़ेगा। नहीं नहीं, मैं नहीं बनूँगा। नज़ारा ये था मित्रों कि उस विशाल राष्ट्रपति भवन में मैं यहाँ वहाँ नाच रहा था और राष्ट्रपति मेरे पीछे पीछे दौड़ रहे थे। वहाँ कई नौकर हैं, चपरासी हैं, माली हैं, सबने मुझे पकड़ा और प्रधानमंत्री की कुर्सी पर इस ज़ोर के फेंका कि होटल मानसरोवर के कमरा नंबर चार में मेरी नींद खुल गई। सपना समाप्त हुआ, मैं उठ के बैठ गया। मेरा मन ग्लानि से भर गया कि जब लोकतंत्र पर इतना भीषण संकट है, प्रधानमंत्री ढूंढने से नहीं मिल रहा, उस वक्त मैंने राष्ट्रपति के प्रस्ताव को ठुकरा दिया। लानत है मुझ पर। मैं इस इरादे से फिर सोया कि यदि इस बार राष्ट्रपति महोदय आग्रह करेंगे तो मैं इनकार नहीं करूँगा। यथार्थ में भी कहा तो भी इनकार नहीं करूँगा। जब कोई भी बन सकता है तो मैं भी बन सकता हूँ। सुबह हो गई थी। अखबार वाला अखबार डाल गया था। राष्ट्रपति महोदय ने देश में मध्यावर्ती चुनाव घोषित कर दिए थे। हाँ भाई, अब Sharad जोशी ने इनकार कर दिया तो उनके पास चारा भी क्या था।